तो चलिए दोस्तों, लेके आया हूँ एक और ज़बरदस्त वीडियो आप लोगों के लिए। दोस्तों आज का जो वीडियो बना हुआ है आप लोगों के काम का वीडियो है। ये जो देखिए मेरे पास एक ओप्पो का F9 Pro आया है। ये मोबाइल जो है वाटर डैमेज है, यानी कि आधा घंटा पहले है ना पानी में गिर गया है। कस्टमर को पता है इसलिए दुकान पे आ गया है। तो इसमें हुआ है कुछ नहीं, सारा कुछ चल रहा है, आप देख सकते हैं इसके अंदर। बट इसमें हुआ है यही कि देखिए पानी का छाप सब आ रहा है। तो इसको करना कुछ नहीं, ज़्यादा देर तक इसको ऑन नहीं रखना है। सबसे पहले इसको जाना है दुकानदार के पास और इस पर वॉश करवाना है। तो चलिए दोस्तों, इसको कैसे खोलना है और कैसे वॉश करना है आपको बता देते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में चलिए आपको हम बताते हैं फ़ोन को कैसे खोलना है और कैसे वॉश करना है। जैसे कि आप इसको देख सकते हैं कि कैमरा पे इसका पानी आया हुआ है, सो इसमें पता चल रहा है। आप देखिए इसके अंदर है ना जो डिस्प्ले का जैक होता है उसके अंदर पानी है, इसी के कारण से झिलमिल झिलमिल कर रहा है इसका LCD। तो चलिए दोस्तों, इसको खोलने के लिए इसको हीट करना पड़ता है। पीछे का इसका बैक पैनल होता है, इसे गोंद से चिपका हुआ रहता है, तो इसको हीट करना पड़ेगा। थोड़ा देर हीट होने देते हैं, उसके बाद इसको खोलेंगे, क्योंकि ये सब बिना हीट का फ़ोन नहीं खुलता है। जब पहले हीट से बैक पैनल इसका खुलता है, उसके बाद इसका स्क्रू खुलता है। स्क्रू खोलने के बाद इसका पूरा बैक पैनल खुलेगा। तो इसको थोड़ा देर के लिए इसको हीटिंग होना ज़रूरी है। तो चलिए थोड़ा थोड़ा देर के लिए इसको छोड़ देते हैं हीटिंग होने के लिए। लगभग अब हो ही गया होगा, अब शायद हो गया होगा हीटिंग। इसको आप खोल के देख लिया जाता है। तो इसको खोलने के लिए कोई पतला सा कुछ भी ले लीजिए, जैसे कि कोई पतला सामान हो। ऐसे हम ब्लेड का इसका यूज करते हैं कि हल्का इसमें ब्लेड मारते हैं, उसके बाद इसके हल्का देखिए ब्लेड से हल्का अलग गया है। उसके बाद इसमें कोई कड़ा सा पतला होना चाहिए, जैसे कि मेरे पास देखिए कैमरा का, और इसको आराम आराम से खोल देना है। ये देखिए ये खुल गया, इसका बैक ग्लास था सो। अब इसका बैक पैनल में से स्क्रू खुलेगा, बैक पैनल में से स्क्रू खुलेगा, उसके बाद फ़ोन इसका खुलेगा। तो चलिए इसको स्क्रू खोल के दिखा देते हैं आपको। स्क्रू चलिए दोस्तों देखिए इसका लोगो लगा हुआ है, जो कि फर्स्ट बार खुल रहा है फ़ोन, इसीलिए स्क्रू पर ओप्पो का लोगो लगा हुआ रहता है। इसी से आपका वारंटी नॉन वारंटी पता चलता है। सारा स्क्रू खुल गया है। अब चलते हैं इसको ओपन करते हैं बैक पैनल को। अब देखते हैं इसके अंदर पानी कितना गया है। दोस्तों अगर आपका कभी भी पानी में गिरा फ़ोन तो तुरंत चल जाइएगा मोबाइल दुकान के पास और कहिएगा इसको वॉश कर देने के लिए। अगर लेट करिएगा तो इसके अंदर बोर्ड के अंदर पानी चला जाता है और पानी जाने के बाद होता है क्या कि बैटरी इसमें सटा हुआ रहता है तो एक दूसरे से सट करता है, तो इसमें आपका मोबाइल ख़राब होने का ज़्यादा चांस रहता है। ये देखिए इसका बैटरी का जैक है, जैक पहले हटा लेते हैं। इसके बाद इसका बोर्ड को निकाल के वॉश कर देंगे। और भी इसमें जैक सब है। सबसे पहले फिंगरप्रिंट हटा लेते हैं। उसके बाद इसमें डिस्प्ले जैक है, चार्जिंग पत्ता वाला जैक है और जो नीचे में बोर्ड लगा हुआ है उसका जैक है। सभी जैक को हटा के इसका बोर्ड अलग होगा। और इसके बोर्ड में दो स्क्रू कसा हुआ, इसको भी खोल के हटा लेते हैं। देखिए इसके बोर्ड पे अभी भी पानी है। वैसे ही फ़ोन जो है हीट होके खुला है, उसके बावजूद भी इसके अंदर पानी अभी भी है। तो जब भी आपका फ़ोन अगर पानी में गिरता है तो तुरंत मोबाइल दुकानदार के पास जाइए और उसको वॉश करवा लीजिए, तो आपका बोर्ड सेफ हो जाएगा। नहीं तो अगर बोर्ड में ज़्यादा पानी रहा तो इसका बैटरी से माइनस प्लस से इसमें शॉर्ट लग जाता है, तो बहुत ऐसा भी हो जाता है कि फ़ोन बनता भी नहीं है। और ये भाई जी जो अभी फ़ोन लेके आया है, ये आधा घंटा के अंदर में लेके आ गया है, तो इसको ज़्यादा परेशानी इसके मोबाइल में नहीं आया है, सिर्फ डिस्प्ले पर झिलमिल झिलमिल कर रहा है। तो उसके लिए हो सके तो डिस्प्ले का जैक साफ करने से हो जाए, नहीं तो इसका डिस्प्ले चेंज करना पड़ेगा। और इसके डिस्प्ले के अंदर जैक भी पानी गया भी हुआ था। नीचे का बोर्ड भी देखिए, इसको भी वॉश करना ज़रूरी रहता है। तो सारे ऊपर नीचा दोनों बोर्ड को खोल के इसको अच्छी तरह से इसको हिट मार के सुखा दीजिए, ताकि बाद में इसको प्रॉब्लम नहीं करे। नहीं तो बहुत water damage phone सब होता है, सो बहुत बहुत ख़राब हो जाता है।
इसमें तो ज़्यादा पानी नहीं किया हुआ है इसके अंदर, तो इसमें हम चलिए फिर भी हीट मार देते हैं, थोड़ा ब्रश मार देते हैं। चार्जिंग के पिन के अंदर भी चल जाता है पानी, तो सबको भी साफ़ कर देना है। थिनर से सबको पहले वॉश कर देना है। और ध्यान रखिएगा कि कैमरा पर थिनर नहीं जाए, अगर कैमरा पर थिनर जाएगा तो कैमरा ख़राब हो जाएगा। इसको साफ़ करके थोड़ा हीट मार देते हैं ताकि इसका जो डिस्प्ले पैनल है सो अच्छी तरह सूख जाएगा। इसको हीटिंग मशीन से थोड़ा हीट कर कर सुखा देना है। इसके अंदर जो भी पानी होगा सब हीट से सूख जाएगा। बट डिस्प्ले के जो अंदर पानी चला जाता है उसमें छाई बन जाता है, वो कभी साफ नहीं होगा। हो सके तो धीरे धीरे कभी साफ हो जाता है, लेकिन अक्सर में साफ नहीं होता है। तो इसको LCD पे ज़्यादा हीट नहीं मारिएगा, नहीं तो LCD ख़राब हो जाएगा। वैसे हल्का हल्का हीट मार सकते हैं आप LCD पर, ताकि थोड़ा बहुत इसमें सुधार आ जाए। बट ज़्यादा हीट नहीं मारिएगा, नहीं तो इसका डिस्प्ले ख़राब हो जाएगा। इसमें हल्का हल्का हम हीट मार दे रहे हैं ताकि इसका थोड़ा बहुत सही हो जाए।
केतना में देतौ पप्पा बोलबो करतौ केहन सुंदर टॉपिंग हौ टूटतै टूटतै खाली टूटेगा ना तले।
इसके अच्छा से इसमें हीट मार दिए, थोड़ा देर के लिए इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। अब इसका बोर्ड में देख लेते हैं। तो बोर्ड में जब वॉश करिएगा तो थोड़ा ध्यान से वॉश करिएगा, इसके कैमरा पर वॉश मत करिएगा थिनर से। अभी हम सिर्फ खाली ब्रश से ही वॉश कर रहे हैं तो इसके लिए चल सकता है, बट थिनर लगा के आप कैमरा पर वॉश नहीं कर सकते हैं। अगर कैमरा पर वॉश करते हैं तो आपका कैमरा ख़राब हो जाएगा। तो इसको वॉश, इसके बोर्ड के अंदर पानी नहीं गया हुआ था, इसके ऊपर में ही थोड़ा सा पानी था, इसके बोर्ड में पानी नहीं गया होता, इसीलिए इसमें हीट नहीं और थिनर नहीं मारे हैं। अगर इसके अंदर पानी गया रहता तो थिनर मारना पड़ता, उसके बाद हीट मारना पड़ता है। तो इसके अंदर पानी नहीं गया था बोर्ड के अंदर, तो इसे ही खाली ब्रश हम इसमें मार दिए हैं। उसके बाद हीटिंग मार देते हैं कि थोड़ा बहुत पानी होगा तो सूख जाएगा। इसका एक नीचे वाला बोर्ड भी होता है, उसमें भी थोड़ा ब्रश मार के हीट मार देना ज़रूरी है ताकि कहीं भी पानी नहीं रहे। अगर थोड़ा सा भी पानी रहता है मोबाइल के अंदर तो प्रॉब्लम कर सकता है फ़ोन में। तो इसको देखिएगा, जब खुली गया है तो अच्छी तरह से वॉश कर दीजिएगा, उसके बाद हीट मार दीजिएगा।
की कहबै, की कहबै? ई खाय ला एकर रस्ता ई किनबै से
इसका फिंगरप्रिंट इसे भी थोड़ा हिट मार देते हैं। इसका बैक पैनल खोले उसमें भी हिट मार देते हैं ताकि कहीं भी पानी नहीं रहे।
पैसा ले ले।
थोड़ा सा भी पानी मोबाइल के लिए बहुत ही हानिकारक होता है, इसलिए बहुत अच्छी तरह से इसको सुखा देना है, अच्छा से सुखाना है। जगह जगह पर इसका हिट मार के इसको पानी को ख़त्म कर देना है ताकि कस्टमर को बाद में परेशानी नहीं हो। इसमें थोड़ा धूल मिट्टी था, इसको हम साफ़ कर देते हैं बरस से और इसे हिट मार दिए। इसमें आप कहीं पानी नहीं है, फिर भी हम जगह जगह पर बरस हिट मार दे रहे हैं ताकि आगे जाके कस्टमर को कोई परेशानी नहीं हो। नहीं तो कस्टमर इससे ख़राब होता है कि वॉश कराने के बावजूद भी मोबाइल सही से काम नहीं कर रहा है, तो ऐसा नहीं करना है। अब चलिए, LCD frame शायद ठंडा हो गया होगा, इसमें आप इसको हम इंस्टॉल कर देते हैं बोर्ड को। और अब जब खुला है तो इसके अंदर देखिएगा इसका प्रिंट ऑन ऑफ प्रिंट रहता है, आगे का सेंसर भी इस प्रिंट से सटता है, तो सबको थोड़ा साफ कर दीजिएगा। ये देखिए चार्जिंग जो नीचे का बोर्ड होता है उसको हम इंस्टॉल कर देते हैं, यानी कि कस दे रहे हैं। जैसे आप खोले थे उसी तरह फिर कस देना है, ज़्यादा परेशानी नहीं करना है, ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना है।
चूड़ा के कैसे पैक?
जब भी ये सब फ़ोन खोलते हैं आप तो आराम से खोलिए ताकि इसमें कोई दूसरा प्रॉब्लम नहीं आ जाए, क्योंकि ये सब जो फ़ोन है सब पत्ता से स्ट्रेच रहता है। नीचे में भी देखते हैं इसका जो नेटवर्क वायर है वो सब भी आराम से खोलना पड़ता है, नहीं तो नेटवर्क वायर टूट जाएगा तो टावर नहीं आएगा। और ये जो पत्ता जो लग रहा है इस बोर्ड को कनेक्ट करने के लिए लग रहा है, जो मेन बोर्ड से इस बोर्ड को कनेक्ट करेगा। उसके बाद इस डम्मी है, इसके अंदर स्पीकर रहता है, उसको स्पीकर का जाली थोड़ा साफ कर दे रहा है, जब खुला है तो साफ कर देना ज़रूरी है। और उसके बाद इसको इसमें टाइट कर देंगे स्क्रू से। इस देखिए इसका चार्जिंग पिन है जो कि इसका पत्ता में फिट है। वैसे इसका चार्जिंग पिन अलग से भी लग सकता है और नहीं तो इसका चार्जिंग पिन पत्ता सहित लगता है। तो इसको हम आप स्क्रू को कस दे रहे हैं।
नीचे वाले बोर्ड को हम कस दे रहे हैं और ऊपर वाले बोर्ड को कस के आपको हम बताएंगे कि इसमें और कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। अब ये सेफ है फ़ोन, अब इसमें कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकता है वाटर के जैसा। नहीं तो इसमें प्रॉब्लम आ सकता था आगे जाके, हो सकता था तो इसमें शॉर्ट लग भी सकता था अगर वॉश नहीं करवाता तो। ये देखिए पीला पीला कलर का प्रिंट देख रहे हैं, सबको साफ थोड़ा कर देना ज़रूरी है क्योंकि पानी इसके अंदर गया था। तो पानी जाने के बाद होता है क्या कि बहुत जगह तुतिया लग जाता है, तो इसको साफ़ कर देना है। इसका आगे का सेंसर जो होता है उसका प्रिंट है, उसको भी साफ़ कर देना ज़रूरी है। ऑन ऑफ स्विच का प्रिंट रहता है, उसको भी साफ़ कर देना ज़रूरी रहता है, ताकि कोई प्रॉब्लम नहीं हो कस्टमर को। अभी चलिए इसको बोर्ड को फिट कर देते हैं इसके अंदर। जिस तरह से इसको खोले थे उसी तरह से इसको फिट कर देना है, यानी कि इंस्टॉल कर देना है। उसके बाद इस तरह इसका जो भी पत्ता सब खोले थे सबको लगा देना है। जो भी जैक सही से जैक लगाइएगा, नहीं तो कभी कभी होता है क्या कि जैक जब उल्टा पुल्टा लग जाता है या फिर टेढ़ा मेढ़ा लगता है तो जैक को तोड़ देता है। तो जैक जब भी लगाइएगा थोड़ा सही से लगाइएगा, देख के लगाइएगा, नहीं तो इस सब का जैक बहुत मुश्किल है चेंज करना। अगर आपसे अगर जैक टूट भी जाता है तो बहुत मुश्किल हो जाता है सबको जैक को चेंज करने में। तो थोड़ा ध्यान से जो भी करिएगा थोड़ा ध्यान से करिएगा, अच्छा रहेगा। इसके अंदर देखिए वो इसका जो होता है आगे का एयर स्पीकर होता है, यहाँ पर कनेक्ट होता है। तो चलिए वो ठीक है। अब इसमें स्क्रू दो खोले थे हम, वो दो स्क्रू भी इसमें कस देते हैं। उसके बाद इस फ़ोन को हम ऑन करके देखेंगे। जब भी आप वॉश करने के लिए फ़ोन खोलिए तो अच्छी तरह से वॉश कर दीजिए और उसको हीट मार के सुखा दीजिए, ताकि इसके अंदर थोड़ा सा भी पानी नहीं रहे। अगर थोड़ा सा भी पानी रहता है इसके अंदर तो प्रॉब्लम कर सकता है फ़ोन के अंदर। इसका चलिए बैटरी का जैक लगा के इसको ऑन करके आप देख लिया जाए। अगर जब भी आप फ़ोन को वॉश करते हैं, water damage mobile आता है आपके पास, तो कस्टमर को बोल दीजिए कि सिर्फ वॉश करेंगे हम, नहीं तो बहुत मोबाइल ऐसा होता है कि वॉश करने के लिए खुलता है तो बहुत मोबाइल डेड हो जाता है, या फिर कोई मोबाइल में टच काम करना बंद कर देता है, या फिर डिस्प्ले में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है। तो ये सब आप कस्टमर को पहले बोल दीजिए कि इसका रिस्क आपको खुद लेना पड़ेगा, यानी कि कस्टमर को इसका रिस्क लेना पड़ेगा, इसका दुकानदार रिस्क नहीं लेगा।
जैसे कि मेरे पास फ़ोन आया था तो इसका डिस्प्ले झिलमिल झिलमिल नहीं कर रहा था। ये देखिए इसका वाइट वाइट जो देखिए स्क्रीन के अंदर इसका पानी किया हुआ है, वो साफ हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। इसमें तो हीट मार दिए बट नहीं हुआ है, तो उसके लिए कस्टमर को बोल देता है, पहले बोल दिया जाता है। जब भी आप वॉश करने के लिए फ़ोन खोलिए तो पहले कस्टमर को बता दीजिए कि इसमें रिस्क रहता है, वो आपके ऊपर रहता है, यानी कि जो कस्टमर फ़ोन लेके आता है उसी के ऊपर रिस्क रहता है, तभी फ़ोन को खोलिए, नहीं तो आप फंस सकते हैं। Water damage phone ऐसा होता है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है उसमें, या तो डेड हो जाएगा या फिर डिस्प्ले में प्रॉब्लम आ जाएगा, तो इसमें कस्टमर से नोक झोंक हो सकता है। तो पहले बता दीजिए उसको कि वाटर डैमेज है, खोलने के दौरान अगर कुछ भी होता है तो उसका जिम्मेदार दुकानदार नहीं होगा, आप खुद होइएगा तब ये खोलिएगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो जा सकता है बाद में। बहुत मोबाइल में ऐसा देखा गया है कि ऐसा प्रॉब्लम हो गया है। अब चलिए इसको बैक पैनल को कस देते हैं इसके अंदर। उसके बाद जितना स्क्रू खोले थे ये सब बहुत स्क्रू लगता है, तो सारा स्क्रू इसको कस देते हैं ताकि ये सब, क्योंकि ये सब है जो पूरा स्क्रू पे ही कसा हुआ रहता है और एक भी स्क्रू छूटता है, एक दो स्क्रू छूट जाए कोई दिक्कत नहीं है, बट क्यों छोड़े, जब जितना स्क्रू खोले हैं उतना स्क्रू कस दीजिए आप। उसके बाद बैक पैनल को चिपका दीजिए, जो बैक ग्लास होता है उसको चिपका दीजिए आराम से। अगर देख लीजिए इसके अंदर गोंद है तो ठीक है, नहीं तो आप अपना गोंद डाल सकते हैं, इसके अंदर इसका अपना गोंद है। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों आप।